अगर आपको computer से इसको connect करना है फिर data cable आपको दी जाएगी आपने एक point इसमें लगाना है जब दूसरा point अपने port में लगाना है जब उसके बाद एक software होगा आपका इस software को आपने click करना है और अपना port जो की port और है इसके click करेके connect कर देता है अब आप कुछ भी करेंगे तो आपके bomb इसमें सेव होता चले जाए जाएगा सब्सक्राइब यह date and time अब अगर मैं fire करता हूँ इस पे तो यह आपका experiment नंबर सेव होता चले जाएगा आप यहां से इसको सेव डेटा कर सकते हैं और आपका यहां पर फोल्डर बन जाएगा और इस फोल्डर में आप जो भी आपने किया होगा हो यहां पर सेव हो जाएगा